स्तुति महिमा ईशु प्रभु जी, गाते आते हैं तुझ पास, Jeevan Jal के प्यास, एक ही तो है आस, जग निर्माता मुक्तिदाता, Jeevan Jal देखा, Jeevan Jal देखा, Jeevan Jal देखा।
Jeevan Jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में नमस्कार। लिविंग वाटर्स गॉस्पेल ब्रॉडकास्ट ये मुंबई में एक रेडियो सेवा है। इसे हेराल्ड मैग्रेगर 1953 में जब ये न्यूजीलैंड से आए आरंभ किए थे, जो आज तक परमेश्वर की दया से अच्छी तरह से चल रही है। इसके लिए परमेश्वर की स्तुति हो। इसके अलावा 2013 से टीवी प्रोग्राम भी चालू है, उसके लिए परमेश्वर की स्तुति हो। मुझे उम्मीद है कि आप ये प्रोग्राम्स देख रहे हैं और परमेश्वर का आशीष पा रहे हैं और आपके जीवन में भी परमेश्वर का महान योजना पा रहे हैं। हमारे कार्यक्रम का ये मुख्य उद्देश्य जो परमेश्वर का वचन बाइबल में जो लिखा है उसको समझाने के लिए है। परमेश्वर का वचन कहता है, आप सत्य को जानो और सत्य आपको स्वतंत्र करेगा। प्रभु यीशु मसीह वो सत्य है, जिसने उसे जाना है वो स्वतंत्रता पाए हैं। हम वही उसका ही गवाही है और हमारे जैसे कई लोग यीशु मसीह को पहचाने और स्वतंत्र हो गए हैं। क्या आपने प्रभु यीशु मसीह को आपका उद्धारकर्ता जाना है? जो आप Jeevan Jal प्रोग्राम निरंतर देखते रहे और आशीष पाते रहे। परमेश्वर आपको आशीष दे। धन्यवाद।
Jeevan Jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को जगत के उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम में नमस्कार। यूहन्ना अध्याय 7 पद 37 में पवित्र शास्त्र बाइबल यह कहती है, यीशु ने लोगों को पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा है तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर विश्वास करेगा उसके हृदय में से जीवन की जल की धाराएं बह निकलेगी। क्या आप जीवन में प्यासे हैं या सच्चाई की तलाश में हैं? प्रभु यीशु मसीह आपके हर प्यास को बुझाने वाला और आपके हर सवालों का जवाब देने वाला है।
Jeevan Jal के हमारे इस कार्यक्रम को देखने वाले आप सभी भाई बहनों को मेरा प्रभु यीशु मसीह में प्रेम भरा नमस्कार। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, पिछली बार हमने एक दूल्हा और दुल्हन के बीच के संबंध को जानने की कोशिश की। हमने उस संबंध के स्वभाव को देखा और हमने उस संबंध का जो अर्थ है उसे समझने की कोशिश की। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आइए आज हम उसी विषय को आगे बढ़ाएं। परमेश्वर के साथ वैयक्तिक संबंध, वैयक्तिक समागम, इसके विषय में हम अध्ययन करेंगे। आइए हम श्रेष्ठ गीत के पहले अध्याय और चौथे वचन को पढ़ें। मुझे खींच ले, हम तेरे पीछे दौड़ेंगे, राजा मुझे अपने महल में ले आया है, हम तुझ में मगन और आनंदित होंगे। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, यहाँ पर सुलेमान के द्वारा लिखे गए इस श्रेष्ठ गीत के भाग में हम दुल्हन के द्वारा बोले गए कुछ वचनों को हम देखते हैं। दुल्हन अपने प्रिय दुल्हे के विषय में ये बातें कह रही है। वो कहती है कि मुझे खींच ले, हम तेरे पीछे दौड़ेंगे। और फिर राजा मुझे अपने महल में ले आया है। एक राजा जब अपने दुल्हन से मिलने आए तो कैसे वैभव के साथ आएगा, वो कैसे कपड़े पहनकर आएगा, कैसे सुंदर वस्त्र, कैसे चमकदार उसका वैभव होगा। और अपने सारे वैभव के साथ जब एक राजा अपने दुल्हन से मिलने आता है, उस दुल्हन की अवस्था क्या होगी, उस दुल्हन के हृदय में जो चंचलता होगी, जो पवित्रता होगी और जो बातें अपने दूल्हे से मिलने के विषय में होगी, क्या होंगी। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु, हमारा प्रभु यीशु मसीह हमारा दूल्हा है। वो जब अपने सारे वैभव के साथ इस संसार में हमें ले जाने के लिए आएगा, तब हमारे हृदय में जो चंचलता होगी, जो उत्सुकता होगी कि हम प्रभु से मिलेंगे, हम प्रभु के हैं, हम प्रभु के साथ अपनी वैयक्तिक मिलन को देखेंगे, कितना अनोखा वो पल होगा, कितना सुंदर वो समय होगा। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आज इस विषय में जब हम पढ़ रहे हैं, मैं शुरुआत करना चाहता हूँ उस जगह जहाँ लिखा है, राजा मुझे अपने महल में ले आया है। हमारा ये जो समागम है, हमारी जो ये पवित्र सहभागिता है, ये राजाओं के राजा, प्रभुओं के प्रभु, प्रभु यीशु मसीह के साथ है। प्रभु यीशु मसीह के विषय में हम मत्ती रचित सुसमाचार में पढ़ते हैं कि प्रभु अपने वैभव के बारे में, अपने बुद्धिमानी के बारे में इस तरह कहते हैं कि देखो, सुलेमान से भी बढ़कर जो है वो यहाँ है। सुलेमान से भी बढ़कर, सुलेमान जिसके वैभव के विषय में पुराने नियम में अध्याय लिखे गए हैं, उसका राज्य कैसा था जिसे देखने के लिए दूर दूर से लोग आया करते थे, और उसके न्याय के विषय में, उसके बुद्धिमानी के विषय में लोग देखने के लिए, उसे परखने के लिए, उसे जांचने के लिए दूर दूर से आया करते थे। ओ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हमारा प्रभु यीशु मसीह जो राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु है, वह हमारे पास आया। वह आकर हमें चुन लिया। उसने हमें चुना और हमें मोल लिया। कितना अनोखा प्रभु का ज्ञान है, प्रभु की बुद्धिमानी है, क्योंकि वह जानता है हम कभी भी अपने आप को छुड़ा नहीं सकते थे, हम कभी भी अपने पापों का प्रायश्चित नहीं कर सकते थे। परमेश्वर का धन्यवाद हो कि प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए इस संसार में आया। हमारा जो मेल होना है, हमारा जो समागम होना है, जो पवित्र समागम है, यह प्रभु यीशु मसीह के साथ है। वह स्वर्ग में है और स्वर्ग में अपने दुल्हन के लिए जगह तैयार कर रहा है। जब हम प्रकाशित वाक्य के 19वें अध्याय 16वें वचन में पढ़ते हैं, वह तो राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु है। हाँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, लूका रचित सुसमाचार उसका 10वां अध्याय बड़ी सुंदरता से हम प्रभु के विषय में पढ़ते हैं। मार्था और मरियम प्रभु के विषय में, प्रभु को जब वो अपने घर में स्वीकार करते हैं, मार्था गड़बड़ी में है, हड़बड़ी में है, अपने सारे श्रम को वो वहाँ प्रस्तुत कर रही है, खूब मेहनत कर रही है कि वह प्रभु की सेवा करे। लेकिन मरियम तो प्रभु के चरणों के पास है। और प्रभु क्या कहते हैं? परंतु एक बात अवश्य है, और उस उत्तम भाग को मरियम ने चुन लिया है जो उससे छीना न जाएगा। क्या आज हम प्रभु के चरणों के पास बैठे हैं या फिर हम हड़बड़ी हड़बड़ी में हैं? परंतु जब तू प्रार्थना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद कर, अपने पिता से जो गुप्त में है प्रार्थना कर, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। परमेश्वर से, प्रभु यीशु मसीह से एकांत में मिलने का अर्थ क्या है? उनसे प्रार्थना करना, अकेले में वैयक्तिक रीति से प्रभु के चरणों के पास आकर प्रार्थना करना, अपनी सारी चिंताओं को प्रभु के चरणों के पास डाल देना, अपने जीवन के सारे बोझ को प्रभु के चरणों के पास डाल देना, प्रभु से अगुवाही मांगना, अनुग्रह मांगना कि हम इस जीवन में प्रभु के नाम के लिए जी सकें, प्रभु के नाम की महिमा के लिए जी सकें, क्योंकि उसके नाम की छाप हमारे जीवन में पड़ी है प्रियो। हाँ, हम कितनी बार प्रभु के चरणों के पास आकर पूछते हैं, प्रभु मैंने ये वचन पढ़ा, इसका अर्थ मुझे समझा, ये मैं अज्ञानी हूँ, मैं नहीं जानता पवित्र शास्त्र के इस वचन का अर्थ क्या है। हमने कितनी बार प्रभु से पूछा कि प्रभु तू हमें सिखा। जब हम पवित्र शास्त्र के वचनों की ओर देखते हैं तो पवित्र शास्त्र के वचन प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें समझ में आते हैं। पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है, जो हमें वास करता है, वह पवित्र आत्मा के द्वारा हम इन वचनों को सीख पाते हैं, इन वचनों का अध्ययन कर पाते हैं, इनके अर्थ को सीख पाते हैं। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, we are in special communion with Lord Jesus Christ. और जब हम प्रभु यीशु मसीह के साथ इस सुंदर समागम में हैं, इस वैयक्तिक समागम में हैं, तो क्या हम इस समागम में आनंदित होते हैं? क्या हम अपने आप को हर्षित पाते हैं, उल्लास से भरे रहते हैं? जब हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 15वां अध्याय और उसका 11वां वचन, मैंने ये बातें तुमसे इसीलिए कही है कि मेरा आनंद तुम में बना रहे और तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, जब हम प्रभु यीशु मसीह के चरणों के पास आते हैं, जब हम प्रभु यीशु मसीह के साथ सहभागिता में होते हैं, तब प्रभु यीशु मसीह में क्या हम आनंद पाते हैं? क्या हमारा ध्यान प्रभु यीशु मसीह की ओर लगा रहता है? प्रभु यीशु मसीह का वचन है कि मेरा आनंद तुम में हो और तुम्हारा आनंद पूरा हो। प्रभु यीशु मसीह चाहता है कि हम उसके साथ वैयक्तिक रीति से वार्तालाप करें, बातचीत करें, जैसे एक दुल्हन अपने दुल्हा के साथ करती है। तू मेरा प्रिय है और मैं तेरी हूँ। जब ये दोनों वार्तालाप करते हैं, उस संबंध की पवित्रता और घनिष्ठता सामने उभर कर आती है। और यहाँ पर श्रेष्ठ गीत में चौथे अध्याय में हम पढ़ते हैं, हम तुझ में मगन और आनंदित होंगे। The joy that surpasses all, वो आनंद जो सारे खुशियों से भी परे है, ऊपर है, ऊंचा है। संसार का आनंद क्षण भर का है। संसार की ओर जब देखते हैं तो क्षण भर का आनंद मिलता है। आज कितने जवान इस संसार के आनंद में भटक गए हैं, कितने जवान पवित्र शास्त्र के पास नहीं आते, प्रभु के चरणों के पास नहीं आते, अध्ययन नहीं करते, प्रभु से बातें नहीं करते। उनके जीवन में आनंद नहीं है। आनंद तो है वो क्षण भर का, और जिसके बाद दुख ही दुख उनके जीवन में भरा हुआ है। वे जो निर्णय अपने जीवन में लेते हैं प्रियो, आनंद क्षण भर का है, उसके बाद दुख है। प्रभु के चरणों के पास जब हम आते हैं तो हम आनंद से मग्न होते हैं, क्योंकि वह अपना आनंद हमें देता है और हमारा आनंद पूरा होता है। We are incomplete without Christ. Our joy is incomplete without Christ. हम प्रभु यीशु मसीह के बिना अधूरे हैं। हम प्रभु यीशु मसीह के आनंद के बिना अधूरे हैं। प्रभु यीशु मसीह में हमें परिपूर्णता है। प्रभु यीशु मसीह में हमें सारी आशीषें हैं। वैयक्तिक संबंध एक दुल्हन का दुल्हे के साथ होता है। यहाँ पर जब हम इस चौथे वचन को पढ़ रहे हैं तो एक और विषय हम ध्यान से देख सकते हैं, वो ये है कि जो वैयक्तिक संबंध दुल्हन दुल्हे के साथ बनाती है, वो वैयक्तिक जीवन, उस वैयक्तिक संबंध में एक आत्मिकता है और एक पवित्रता है। दुल्हन का दुल्हे के साथ आत्मिक संबंध है, पवित्रता का संबंध है। कलीसिया प्रभु की चुनी हुई है, प्रभु के द्वारा मोल ली गई है, हम उसके हैं। प्रियो, ये शब्द बहुत ज़रूरी है हमारे जीवन में आना और हम समझ पाएं कि हम उसके हैं। जब हम उसके हैं तो हमारा हम पर कोई अधिकार नहीं मेरे प्रियो। जब हम उसके हैं, हम पर सारा अधिकार प्रभु का है। इस विषय को समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तभी हम उसके साथ भाग दौड़ में हैं, जीवन के उथल पुथल में फंसे हुए हैं, जीवन के श्रम में फंसे हुए हैं। हम प्रभु की ओर देख नहीं पा रहे हैं। क्या हम मार्था की तरह अपना जीवन बिता रहे हैं या फिर हम प्रभु के चरणों के पास बैठते हैं, हम वचनों को पढ़ते हैं, वचनों के द्वारा प्रभु की सुंदरता को देखते हैं, प्रभु की मनोहरता को हम निहारते हैं। वचनों के द्वारा प्रभु ने जो हमें आशीषें दी हैं उन्हें जानते हैं। क्या हम मरियम की तरह प्रभु के चरणों के पास बैठे हैं? मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हमारा ये जो मेल है ये प्रभुओं के प्रभु, राजाओं के राजा प्रभु यीशु मसीह के साथ है। इस विषय को हम स्मरण रखें। दूसरा विषय, क्या इस सहभागिता के लिए या इस समागम के लिए, इस मेल के लिए हमारी लालसा है? प्रभु यीशु मसीह जब उस अंतिम भोज के पास बैठे थे, अपने चेलों से कहते हैं, मैं इस भोज के लिए बड़ी लालसा से इंतज़ार कर रहा था। क्या हम उस लालसा को प्रभु यीशु मसीह से मिलने के लिए दिखाते हैं? क्या हम प्रभु के वचनों को सुनने के लिए वो लालसा दिखाते हैं? क्या हम प्रभु के मंदिर में प्रभु की आराधना और प्रभु की स्तुति करने के लिए वह लालसा दिखाते हैं? क्या हमारे हृदय में वो लालसा है कि कब हमारा प्रभु आएगा और हमें ले जाएगा?
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, यहाँ पर जब हम श्रेष्ठ गीत के पहले अध्याय के चौथे वचन में पढ़ते हैं, यहाँ पर एक लालसा दिखती है, मुझे खींच ले हे प्रभु, मुझे खींच ले, अपने वचनों में खींच ले, अपने चरणों के पास मुझे खींच ले, अपने हृदय के पास मुझे रख ले। मैं तेरी दुल्हन, तू मेरा दूल्हा। क्या हम ये लालसा अपने जीवन में प्रभु के सामने प्रकट करते हैं? हाँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हमें ज़रूरी है हमारे लिए कि हम प्रभु के चरणों के पास बने रहें, प्रभु के पास आएं, प्रभु के लिए हम अपने जीवन में लालसा दिखाएं। श्रेष्ठ गीत के इस भाग में जब हम पढ़ते हैं कि हम तुझ में मगन और आनंदित होंगे, श्रेष्ठ गीत पहला अध्याय चौथा वचन, उसके आखिरी भाग में, उसके दूसरे वचन में देखिए, दूसरे भाग में, हम तुझ में मगन और आनंदित होंगे। ये तभी उस मिलन में संभव है जब हम उस मिलन में प्रभु के साथ एकांत का अवसर ढूंढते हैं। ये तभी संभव है जब हम इस संबंध को पवित्र और घनिष्ठता के साथ निभाना चाहते हैं। प्रभु से दूर रहकर कैसे कह सकेंगे कि हम तुझ में आनंदित हैं और हम तुझ में मगन हैं? इसके लिए हमें प्रभु के पास आना है। क्या प्रभु के पास आने के लिए हमारे जीवन में वो भूख है, वो प्यास है कि हम प्रभु के पास आए, प्रभु के चरणों के पास आए? यहाँ पर ध्यान से देखें क्या लिखा है, हम तेरे पीछे दौड़ेंगे, हम तेरे पीछे चलेंगे, हम तेरे पीछे आएंगे, ये नहीं कहा है। हम तेरे पीछे दौड़ेंगे। दौड़ने में ऊर्जा लगती है, दौड़ने में चाहत चाहिए। दौड़ने में हम इसीलिए दौड़ते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा करीब हों, अपने लक्ष्य के करीब हों। ओलंपिक्स में आप मेडल के लिए ही दौड़ेंगे ना, क्या सिर्फ दौड़ना है करके दौड़ेंगे? नहीं ना। एक मेडल पाने के लिए हम अपने जी जान को लगा देंगे, जल्द से जल्द उस दौड़ को खत्म करने की कोशिश करेंगे। क्या ये लालसा हमारे जीवन में है कि हम प्रभु के पास आए, प्रभु के पीछे हम दौड़े, अपने पूरे जीवन के सामर्थ्य को, पूरे जीवन की शक्ति को बटोर कर प्रभु के पीछे दौड़ने के लिए लगाएं? क्या हम वो उत्सुकता प्रभु के पीछे दौड़ने के लिए दिखाते हैं? मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, यहाँ पर लिखा है हम तेरे पीछे दौड़ेंगे। बड़ी भीड़ है, बड़ी भीड़ में दूल्हा है और वो दूल्हा उस बड़ी भीड़ में चला आ रहा है। दुल्हन ने उस बड़ी भीड़ में दूल्हे को देखा, देखकर उसने क्या किया? दौड़कर उसके पीछे गई और अब उसके पास जाकर वो क्या कर रही है? क्या वो उस भीड़ में रहकर उस दूल्हे के साथ चलने की कोशिश कर रही है? नहीं मेरे प्रियो, वो चाहती है कि एकांत में अपने दूल्हे के साथ वो समय बिता सके। एकांत में, पर्सनल एंड प्राइवेट कम्युनियन, वैयक्तिक रीति से एकांत में प्रभु के साथ हम कितनी बार बैठते हैं। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हम कलीसिया में प्रभु के चरणों के पास आते हैं, हम प्रार्थना की सभाओं में प्रभु के चरणों के पास आते हैं, हम उपवास की प्रार्थनाओं में प्रभु के चरणों के पास आते हैं, हम सुसमाचार की सभाओं में भी प्रभु के पास आते हैं, लेकिन हम कितनी बार वैयक्तिक रीति से स्वयं अकेले में बंद कमरे में प्रभु के चरणों के पास आकर प्रभु से बातें करते हैं? क्या प्रभु मत्ती रचित सुसमाचार के 6वें अध्याय के 6वें वचन में हमसे नहीं कहता कि प्रार्थना कैसे करनी है? हम अपने प्रभु को जानते हैं, प्रभु तो पवित्र है और हम जब उसके साथ संबंध में आते हैं प्रभु हमें पवित्र बनाता है। हर रोज के जीवन में जहाँ दौड़ धूप है, जहाँ कठिनाइयाँ, दुख, परेशानियाँ हैं, जहाँ प्रलोभन और परीक्षाएं हैं, जहाँ जीवन में सारी रीति के प्रलोभन भरे हुए हैं, शांति नहीं, अशांति है, रगड़े झगड़े हैं। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हम किस ओर देखें? हमारा आधार क्या है? हमें शांति देने वाला कौन है? कौन है जिसके कंधों पर हम अपने सर को झुका सकते हैं? कौन है जिसके पैरों के पास हम सुकून के साथ लेटकर अपनी निद्रा में जा सकते हैं? जिसके सामने हम अपनी रात की नींद को बिता सकते हैं? हमारा प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि वह हमारे दर्द को जानता है, क्योंकि वह हमारे दुखों को जानता है, क्योंकि वह इस संसार में परिपूर्णता के साथ मनुष्य बनकर आया और वह भी हमारी तरह परखा गया। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हम जो प्रभु यीशु मसीह के साथ संबंध में हैं, इस संबंध को वैयक्तिक रीति से पूरा करें। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे जीवित खुदावंद प्यारे पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें दुल्हन और प्रभु यीशु मसीह को हमारा दुल्हा बनाया।
और प्यारे पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं कि हम उस मिलन के इंतज़ार में हैं। इस इंतज़ार में जब हम हैं, हमारी तैयारी हम कर लें, हमारी मदद कीजिए। ये प्रार्थना हम प्रभु यीशु मसीह के मधुर और मीठे नाम में मांगते पिता, आमीन।
क्या परमेश्वर ने आज इन वचनों के द्वारा आपसे बातें किया है, या आप इस विषय में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या प्रार्थना के विषय को बांटना चाहते हैं, तो निसंदेह हमसे संपर्क करें। हमारा पता है Living Waters Gospel Broadcast, Nav Bhavna 422, SVS Road, post box number 19161, Prabha Devi 400025। प्रार्थना एवं मुफ्त बाइबल कोरस्पॉन्डिंग कोर्स के लिए हमें संपर्क करें या अपना नाम और पता SMS कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 09892580744। हमारा ईमेल आईडी है gospelbroadcast@yahoo.com। Website address www.lwgb.org। Jeevan Jal कार्यक्रम को हर सोमवार शाम 6 बजे, हर बुधवार शाम 6:30 बजे और हर शनिवार सुबह 8 बजे आप इसी चैनल पर देख सकते हैं। नमस्कार।